तो तरुन तेजपाल पर शुकंजा कस्ता जा रहा है कानून का और आपको बता दें कि गुवा पुलिस अब उनसे पूछताच कर सकती है और उसके बाद उनकी गिरपतारी लगभग तैमानी जारी हमारे साथ हमारे मैनेजिंग एडिटर लगातार जुड़े में आजीत अंज है कि किस तरह से ये सच सामने आगा क्या बयान के आधार पर जो लड़की ने शुकायत की है तहलका में उसके आधार पर इस पूरे किस को आगे बढ़ाए जाएगा देखे जो खबर आ रही है कि उस होटल के उस लिफ्ट में जिस लिफ्ट में दो बार ऐसी घिनावनी शर् तरुन तेजपाल ने उस लड़की से की उसमें कोई CCTV नहीं है शायद यही बजा है कि तरुन तेजपाल कल से करें CCTV फूटेज निकल वालो जाँ हो और उससे दूद का दूद पानी का पानी हो जाएगा लेकिन जो पुलिस सुत्रों के हवाले से भी खबर आ रही है कि उसमे तरुन तेजपाल के रवये पर एतराज अताके तरुन तेजपाल को मेसज किया है तरुन तेजपाल ने मेसज को रस्पॉंट किया है लड़की का E-mail है और पूरी बात जो लड़की ने सिल्सले बाद धंक से लिखी है वो सबूत है पुलिस जब उनके घर जाएगी हो सकत या लड़की बयान दर्ज करा है और मुझे लगता है आने वाले समय में ये होगा इसलिए तरुन तेजपाल के खिलाब प्रत्थम दृष्टिया काफी सबूत है कि उनका बचना पूरी तरह से नामुम्किन है और सबसे बड़ी बात इकबाल जुर्म तरुन तेजपाल ने ज किये जाने के लिए बिल्कुल तरुन तेजपाल की गिरफतारी की संबाबना बहुत ज्यादा बढ़ गई है सिदेग वार रुक कर लेते हैं हमारे संबादाता विनोध मिश्रा हमासा जुड़े में विनोध क्या गोवा पुलिस पहुच चुकी है और क्या कुछ चल रहा है बिल्कुल कुछ दिर पहले जब हमारी बात हुई थी गोवा के डिजी पीसर का करना था कि जो टीम है गोवा पुलिस की वो दिल्ली पहुचने वाली है ग्यारा बच कर दस मिनट वक्त था फ्लाइट का लेंड होने का दिल्ली एरपोर्ट पे तो संबागा की दिल्ली एरप